ओम शान्ति आज 11 जुलाई 2021 की अव्यक्त मधूर महावाक्य रिवाज है तिन फरवरी 1988 हेडलाइन है ब्रमा मात पिता की अपने ब्रामन बच्चों के प्रती दो सुवासाएं आज बीश्यो की शर्व आत्माओं की सर्व आसाएं पूर्ण करने वाले बाप दादा अपनी शुवासाओं की रुहानी दीपकों को देख रहे थे जैसे बाप सर्व की शूब आसाएं पूर्ण करने वाले हैं, तो बच्चे भी बाप की सूब आसाएं पूर्ण करने वाले हैं, बाप बच्चों की आसाएं पूर्ण करते और बच्चे बाप को करते, बाप की बच्चों प्रती सूब आसाएं कौन सी है वो जानते हो ना, हर जगा हुआ दीपक प्यारा लगता है अगर बार-बार टिम्टिमाता दीपक हो तो कैसा लगेगा बाप की शर्व आसाओं को पूर्ण करने वाले अर्थात सदा जगमगाते हुए दीपकों को बाप ददा भी देख हरसीत होते हैं आज बाप ददा आपस में रूरियान कर रहे थे बाप ददा के सामने सदा कौन रहते हैं बच्चे रहते हैं तो रूरियान भी बच्चों की ही करेंगे ना सिब बाप ब्रह्मा से पूछ रहे थे कि बच्चों के प्रती अब तक कोई शुब आसाएं हैं तो ब्रह्मा ने बोला कि बच्चे नंबर वार अपनी शक्ति प्रमाण स्ने प्रमाण अठेंशन प्रमाण सदा बाप की शुब आसाओं को पूर्ण करने में लगे हुए जबकि बाप ने हमारी सर्व आसाएं पूर्ण की है तो हम भी बाप की सर्व आसाएं पूर्ण करके ही दिखाएं लेकिन करके दिखाने में नंबर वार बन जाते हैं सोचना और करके दिखाना इसमें अंतर पड़ जाता है कोई-कोई बच्चे ऐसे भी हैं जो सोचना और कर करके दिखाना इसमें समान है लेकिन सभी ऐसे नहीं है जिस समय बाप किशने और बाप दोरा प्राप्तियों को इस्मृति में लाते हैं कि बाप ने क्या बनाया और क्या दिया तो इसने शोरूप होने के कारण बहुत उमंग उसा में उड़ते हैं कि बाप ने जो कहा है वो मैं ही करके दिखाऊंगा लेकिन जब सेबा के वो संगठन के शंपर्ग में आते हैं अर्थार practical करने के लिए कर्म में आना पड़ता है तो कहां संकल्प और कर्म समान हो जाता है। अर्थार वोई उमंग उस्सा रहता है और कभी कर्म में आने समय संगठन के संसकार वो माया वो प्रकृति द्वारा आये हुई सरकमिस्टांस रूपी पेपर का मुस्किल अनुभो कराते हैं। इसलिए सने से जो उमंग उस्सा का संकल्प रहा वो सरकमिस्टांस कारण संसकार कारण करने में अंतर डाल देता है। फिर सोचते हैं अगर यह नहीं होता तो बहुत अच्छा होता। अगर और मगर के चकर में आ जाते हैं। होना तो यह चाहिए लेकिन ऐसा हुआ। इसलिए यह हुआ। इस अगर-मगर के चक्र में आ जाते हैं इसलिए उमंग उस्सा का संकल्प और प्रेक्टिकल कर्म में अंतर हो जाता है तो ब्रम्हा बाप बच्चों के पड़ती बिसेस दो आसाइं सुना रहे थे क्योंकि ब्रम्हा बाप को साथ ले भी जाना है और साथ रहना भी है शिप बाप तो साथ ले जाने वाला है राज्य में वो सारे कल्प में साथ नहीं रहना है वो सदा साथ रहने वाला है और वो साक्षी हो देखने वाला है अंतर है ना ब्रम्हा बाप को बच्चों के प्रती सदा ही समान बनाने की सुवासाई इमर्ज रहती है वो इसे बाप द बच्चे माबाब दोनों के होते हैं लेकिन फिर भी माँ का बिस्स ने बच्चों से रहता है क्योंकि पालना के निमीत माँ बनती है बाप समान बनाने वाली निमीत मा होती है इसलिए मा की ममता गाई हुई है ये सुद्ध ममता है मोह वाली नहीं, विकार वाली नहीं जहां मोह होता है, वहां परिसान होते हैं और जहां रुहानी ममता कहो, सनेह कहो, वह होगा तो माँ को बच्चों के प्रति सान होता है परेशान नहीं होती तो ब्रमा माँ कहो बाब कहो दोनों रूप से बच्चों के प्रति कौन सी बिश्यस आसा है एक बाब प्रति आसा है और दुसरी ब्रावन परिवार के प्रति सूब आसा है बाब प्रती सुवासा है कि जैसे बाब ददा साक्षी भी है और साथी भी है ऐसे बाब ददा समान साक्षी और साथी शमय पर्मान दोनों ही पाड सदा बजाने वाले महान आत्मा बने तो बाब प्रती सुवासा हुई बाब ददा समान साक्षी साथी बनना एक बात में बाब ददा दोनों बच्चों से पूर्ण संतूष्ट है वो क्या हर बच्चे का बाब ददा से सने अच्छा है बाब ददा से कभी तुटता नहीं है और स्ने के कारण ही चाय सकती साली बन चाय यथा सकती बन चल रहे हैं ब्रामन आत्मा रूपी मोती बन स्ने के धागे में पिरोये जरूर है स्ने का धागा मजबूत है उससे तूट नहीं सकते हैं स्ने की माला तो लंबी है विजय माला छोटी है बाब दादा की स्ने की उपर शमर्पित भी है कोई कितना भी बाब की स्ने से जुदा करने चाहे ऐसे स्ने में फिदा है जो जुदा हो ही नहीं सकते सभी को दिल के स्ने से मेरा बाबा सब्द निकलता है तो स्ने की माला में तो संतोष्ट है लेकिन बाब समान शक्ति साली अगर मगर के चकर से न्यारे इसमें सदा शक्ति साली के बजाए यथा सकती है बाब ददा इसमें बाब समान सदा शक्ति साली बनाने की सब बच्चों में सुबासा रखते हैं जहां साक्षी बनना है वहां कभी साथी बन जाते हैं और जहां साथी बनना है वहां साक्षी बन जाते हैं समय पर माड दोनों रिती निभाना इसको कहते हैं बाव समान बनना सनी की माला तो त्यार है लेकिन विजय माला इतनी लंबी त्यार हो जाए बाव दादा यही सुभासा रखते हैं 108 तो क्या? बावदादा खुली छुटी देते हैं. जितने विजय बनने चाहो उतनी बड़ी विजय माला बन सकते हैं. 108 की हद में भी नहीं आओ. है ही 108 नमबर. हम तो उसमें आ नहीं सकते. ऐसी कोई बात नहीं है. बिजय बनने के लिए एक वेलेंस की आविशकता है. याद और सेवा का वेलेंस. तो सदा सुनते रहते हैं. लेकिन याद और सेवा का वेलेंस चाहते हुए भी रहता क्यों नहीं है? समझते हुए भी कर्म में क्यों नहीं आता है? उसके लिए एक और वेलेंस की आविशकता है वोई वेलेंस ब्रम्हा बाप की दुसरी आसा है एक आसा तो बाप प्रती हुई समान बनने की दुसरी आसा परिवार प्रती वो है हर ब्रामन आत्मा प्रती सदा शुब भावना, शुब कावना कर्म में रहे सिर्ब संकल्प तक वो चाना तक नहीं चाते तो हैं कई कहते हैं, चाना तो यही है कि शुब भावना रखे, लेकिन कर्म में बदल जाता है, इसका विस्तार पहले भी सुनाया है, परिवार प्रती स्राश शुब भावना, शुब कावना, क्यों नहीं रहती? इसका कारण जैसे बाब से दिल का स्ने, जीगर का स्ने है और दिल के जीगर के स्ने की निशानी है की अटूर्ट है बाब प्रती कोई कितना भी आपको मिसंडेस्टेंड अर्थाग गलत फेहमी करे वो कोई भी आपको कैसी बाते आका सुनाए वो कभी साकार में स्वेम बाब भी कोई वच्चों के आगे बढ़ने के लिए कोई सारा वो सिक्षा दे लेकिन जान स्ने होता है वो सिक्षा वो करेगा स्दव यही भावना रहती वो रही है कि बाबा जो कहता है उसमें कैलान है कभी स्ने की कमी नहीं हुई और ही अपने को बाप के दिल के श्रमिप समझते रहे कि अपने पन का स्ने है इसको कहते हैं दिल का जिगरी स्ने जो भावना को परिवर्तन कर देता है बाप के प्रती सने की निशानी सदाही बाप ने कहा और हाजी किया ऐसे ब्रावन परिवार के प्रती सदाही ऐसा दिल का सने हो भावना परिवर्तन की बीधी हो तब बाप और परिवार में सने का वैलेंस याद और सेवा का वैलेंस सोतही प्रेक्टिकल में दिखाई देगा तो बाप बाप के सने का पढला भारी है, लेकिन सर ब्रामन परिवार में सने का पढला बदलता रहता है, कभी भारी और कभी हलका, किसके प्रती भारी, किसके प्रती हलका, यह बाप और बच्चों के सने का वेलेंसे रहे, यही ब्रमहा बाप की दुसी सूब आसा है, समझा, इसमें बा इसमें दोनों में समान खुशी का अनुभव हो। जैसे बाप ददा अस्थपना के कार्ज अर्थ निमीत्व बने। लेकिन जब बच्चों को सेवा में साथी बनाया। अगर practical में बाफ से भी बच्चे जादा सेवा करते हैं करते रहे हैं, तो बाफ ददा सदा बच्चों की सेवा में आगे बढ़ते सने के कारण खूस रहे ये संकल्प कभी भी दिल के सने में उत्पन नहीं हो सकता की बच्चे क्यों सेवा में आगे जाए निमीत तो मैं हूँ, मैंने ही इनको निमीत बनाया, कभी सौपन मात्र भी ये भावना उत्पन नहीं हुई इसको कहा जाता है सच्चास ने, निश्वार्तस ने, रुवानिस ने, सदा बच्चों के आगे निमीत बनाने में हरसीत रहे बच्चों ने किया या बाप ने किया, मैं पन नहीं रहा, मेरा काम है, मेरी ड्यूटी है, मेरा अधिकार है, मेरी बुद्धी है, मेरा प्लैन है, नहीं, सने ये मेरा पन मिटा देता है आपने किया सो मैंने किया, मैंने किया सो आपने किया, ये शुब भवना वा सुब कामना, इसको कहा जाता है दिल का सने, सने में कभी अपना ये प्राया नहीं लगता, सने में कभी सने का बोल कैसा भी साधारन हुजजत का बोल हो, लेकिन फिल नहीं होगा, फिलिंग नहीं स्नेही स्नेही आत्मा के प्रती अनुमान पैदा नहीं करेगा। ऐसा होगा यह होगा। सिदा स्नेही के प्रती फैत होने के कारण उसका हलका बोल भी ऐसे लगेगा कि इसने अबश्य कोई मतलब से कहा है। बे मतलब व्यर्थ नहीं लगेगा। जहां सने होगा वहाँ फैत जरूर होगा सने नहीं तो फैत भी नहीं होगा तो ब्रामन परिवार के प्रती सने वह फैत होना इसको कहते हैं ब्रम्हा बाप की दुसरी आशा पूर्ण करना जैसे बाप के प्रती सने के लिए बाप दना ने सर्टिपिकर दिया ऐसे ब्रामन परिवार के प्रती जो स्ने की परिवासा सुनाई उस बीधी से परतक्ष कर में आना या भी सर्टिफिकेट लेना है यह वैलनस से चाहिए जितना बाव से उतना बच्चों से यह वैलनस ना होने के कारण सेवा में जब आगे बढ़ते हो तो खुद ही कहते हो सेवा में माया आती है और कई वायुमंडल को देख इतना भी कहते हो कि ऐसी सेवा से तो याद में रहना ही अच्छा है सब से सेवा छुडा के भठी में बिठा दो आप लोगों के पास ये संकल्प होते हैं समय परमान वास्तों में सेवा माया जीत बनाने वाली है माया लाने वाली नहीं है लेकिन सेवा में माया क्यों आती है इसका मूल कारण दिल का स्ने नहीं है परिवार के प्रमान सने हैं लेकिन दिल का सने त्या की भावना उत्पन करता है वह न होने के कारण कभी कभी सेवा माया रुप बन जाती है और ऐसी सेवा को सेवा के खाते में जमा नहीं कर सकते चाहे कोई पचास सार सेंटर्स खोलने के भी निमित बन जाए लेकिन सेवा के खाते में या बाव दादा की दिल में सेवा का जमा खाता उतना ही होता है जो माया से मूग तो हो, योग यूग तो हो करते हो, किसके पास दो सेंटर है, देखने में दो सेंटर की इंचार्ज है, और कोई पचास सेंटर की इंचार्ज दिखाई देती है, लेकिन अगर दो सेवा केंदर भी निर्वीग नहें, माया से, हल्चल से, स्ववा संसकार के टक से मुक्त है तो दो सेंटर वाले का भी 50 सेवा केंदर वाले से जादा सेवा का खाता जमा है इसमें खुश नहीं हो जाओ कि मेरे 30 सेंटर से 40 सेंटर से लेकिन माया से मुक्त कितने सेंटर से सेंटर भी बढ़ाते जाओ माया भी बढ़ाते जाओ ऐसी सेवा बाप के रजिस्ट भी नहीं करते, खाना भी एक बार बना के रात को खा लेते, इतना बीजी रहते, लेकिन सेवा के साथ साथ माया में भी बीजी तो नहीं रहते, यह क्यों हुआ, यह कैसे हुआ, इसने क्यों किया, मैंने क्यों नहीं किया, मेरा हक तेरा हक, लेकिन बाप का हक कहा गया, समझा, स इसमें सो के और सर्व के सयोग वा संतुष्टता का फल परतक्षी दिखाई दे। अगर सर्व की शुब भावना, सुब कामना का सयोग वा संतुष्टता परतक्ष फल के रूप में नहीं प्राफ्तो होती हैं। तो चेक करो क्या कारण है? फल क्यों नहीं मिला? और वीधी को चेक करके चेंज करो। ऐसी सची सेवा बढ़ाना ही सेवा बढ़ाना है। सिभवने दिल खुस नहीं करो कि मैं बहुत अच्छी सेवा कर रही हूं। लेकिन बाप की दिल खुस करो और ब्रावन परिवार की दिल की दुआएं लो। इसको कहा जाता सची सेवा। दिखावे की सेवा तो बहुत बढ़ी है। लेकिन जहां दिल की सेवा होगी, वहां दिल के सिने की शेवा जरूर होगी। इसको कहते हैं परिवार की प्रती ब्रम्हा बाप की आसा पूर्ण करना। यह थी आज की रूरियान। बाखी और आगी सुनाएंगे। आज भारत वासी बच्चों की इस सीजन का लास्ट चांसे। इसलिए बाप दादा क्या चाते है वो सुनाया। एक सर्टिफिकेट पास कहां लिया है। अभी दुस्रा सर्टिफिकेट लेना है। अच्छा अभी बाप की आसाओं का दीपक सदा जगमदाते रहना। अच्छा चारो और के सरो ब्रामन कूल दीपक सदा बाप दादा की शुब आसाएं पूर्ण करने वाले सदा बाप और परिवार के दिल के स्ने का वैलेंस रखने वाले सदा दिल की सेवा से सेवा का खाता ज़्यादा जमा करने वाले ऐसे बाप की शुब आसाओं के दीपकों की सच्छी दिल से सेवा करने वाले सेवधारियों को बाप दादा का याद, प्यार और नमस ड्रामा की पॉइंट के अनुभो द्वारा सदा साक्षीपन की स्टेज पर रहने वाले अचल अडोल भव ड्रामा की पॉइंट के जो अनुभोई हैं वे सदा साक्षीपन की स्टेज पर इस्तितर एकरस अचल अडोल इस्तिती का अनुभो करते हैं ड्रामा के पॉइंट की अनुभोई आत्मा कभी भी बूरे में बुराई को ना देख अच्छा ही देखेगी अर्थात सो कैल्यान का रास्ता दिखाई देगा अकैल्यान का खाता खतम हुआ कैल्यान कारी बाब के बच्चे हैं कैल्यान कारी यूग है इस knowledge और अनुभौकी authority से अचल अडोल बनो slogan जो समय को अमुल्द समझ कर सफल करते हैं वो समय पर धोखा नहीं खाते अच्छा, होम शान्ती